Hello everyone, I am Niharika, welcome to my channel. इस वीडियो में हम Rational Numbers, Class 8, Chapter 1, Exercise 1.1 का Second Question करेंगे. यह Exercise हमने NCIT के Book से लिए है. First Question है हमारा, Write the addictive universe of each of the following. हमें इहां पे Questions दे रखिया और हमें इनका Addictive Universe राइट करना है. Question करने से पहले हम समझ लेते हैं कि Addictive Universe होता क्या है? Suppose हमें इहां पे कोई Rational Number दिया हुआ है. Means हमें आप ले लेते हैं जैसे A upon B हमें कोई Rational Number दिया है. अगर यह Add में है, means जो Sign है वो Addition का है, means कोई Sign अभी हां नहीं लगा हुआ है, इसका Means यह Add में है, तो अगर हमें इसका Addictive Universe लिखना होगा, तो हम इसको Simply माइनस में लिख देंगे. Means इसका Sign चेंज कर देते हैं. अगर कोई Supplection में है, तो उसको हम Addition में चेंज कर देते हैं. यह हमारे होते है Addictive Universe. ऐसा किया क्यों जाता है? हमें Simplys का Means होता है, कि हमें जो भी Number दिया है, उसमें हम कुछ Add ऐसा करें, जिससे हमें Add करने पे Answer हमारा 0 मिल जाए. अब A upon B में हम ऐसा ही कौन सा Number एड़ कर सकने हैं? तो A upon B में A-B अगर हम Add करेंगे, तो हमारा Answer 0 हो जाएगा. Basically, यह Concept यहां से लिया गया है, और हमें इसी के तुरू इसको Solve करना होता है. बट हम Simply समझ सकते हैं, समझने के लिए भी, कि हमें सिर्फ इनके Sign चेंज करने होते हैं. अगर कुछ Add में दिया है, तो उसे सप्रेक्ट में करना है, अगर कुछ सप्रेक्ट में दिया है हो, तो हम उसे Addition में चेंज कर देंगे. चले, फर्स्ट कोशन देखते हैं. फर्स्ट दिया हो है, टू अपॉन एट, अब यहां पर कोई Sign नहीं है, इस का मींस ही हमें Add में दे रखा है, तो हम क्या करेंगे, इसका Additive Universe के लिखेंगे, माइनस टू अपॉन एट, सेकेंड कोशन दिया है हमें, माइनस का 5 अपॉन 9, अब यहां पर Sign माइनस है, तो हम इस Additive Universe जब Change करेंगे, तो हम इसे Add में लिखेंगे, 5 अपॉन 9, यह हमारा Answer है, थर्ड दिया है, माइनस का 6, अपॉन माइनस का 5, अब यहां पर उपर और नीचे दोनों माइनस लगा है, जब हमें पता है कि Fraction में, ऐसे Rational Numbers दोनों माइनस होतें, तो यह माइनस माइनस कैंसल ह हो जाते हैं, इसका Means होगे, यह हमारा Number बना 6 अपॉन 5, और इसका Additive Universe अगर हम करेंगे, तो हमारा क्या हो जाएगा, माइनस का 6 अपॉन 5, यह होगे हमारा Answer, Next है हमारा 2 अपॉन माइनस 9, अब यह माइनस में है, तो हम इसे Add में चेंज कर लेंगे, यह Answer क्या हो जाएगा, 2 अपॉन 9, Next है हमारा, 19 अपॉन 6, यह भी माइनस में है, तो हम इसे किस में चेंज कर देंगे, एड में चेंज कर देंगे, तो इसका Additive Universe क्य होगे हमारा, 19 अपॉन 6, यह होगे हमारा Answer, I hope आप लोगो यह समझ में आयोंगे, नेक्स्ट वीडियो में हम 1.1 का 3rd question solve करेंगे, Thank you!